तो चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करतीजिए बेल आइकन को प्रेस करतीजिए तो चलिए आज हम पुलाओ बनाते हैं तो इसके लिए हमने यहाँ पे चावल ले लिया इसे हमने अच्छे सो वॉश कर लिया अब हम एक पतेली को गरम होने के रखेंगे इसमें हमने जीरा डाला है कुछ खड़े गरम मसाला है हरी मिर्च है तेज के पत्ते हैं और थोड़े से हमने ग्रीन वारी मटर डाल दिया है चोटी चोटी अद्रक को भी कट करके डाला है अब इसमें हम चावल को डाल देंगे इसमें चार से पांच मिर्ट तक अच्छे से भूनेंगे जब तक इसका मतर थोड़ा सा कलर मत रेड ना हो जाए तब तक टेस्ट रकॉर्डिंग नमक डाल देंगे थोड़ा से इसमें हमने गरम मसाला डाला है जिसी कि यह चावल मतर फ्रेंट्स यहां पर हम बिर्यानी नहीं बना रहे हैं बस यहां पर नहीं मतर डाला है थोड़ा सा गरम असाल जिस्वें कि थोड़ा सा चेटबटा बनेगा यहां पर हमने पांच घ्लास पानी लिया है यहां पर दस गरस पानी ले और पांच गरस हमारा चावल है अब पानी को डाल देंगे और गैस के फ्लेम को करके देखें पुल्ा को ये ने बहुत ही अच्छा खिला कीओ हमारा बन गया है अब इसे यह बनने के बाद थोड़े टाइम ता किसे ढखके रख देना होता है जिसे कि भाप में अच्छे से इस्टीम हो जाएगा तो यहाँ पर हमने पुलाव बनाया है मटर पनीर बनाया है आलू गोवी की सबजी बनाया है जो कि मेरे वीडियो चैनल पर आप जाकर वच कर सकते हैं यह हमने चैनी की डाल बनाया है तो वीडियो पसंदे तो लाइक करना और भी बहुत सारी फ्रेंड्स रेस्पी है जो बैक टू बैक आएंगी तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजा व बाटू